प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS स्टूडियो में आपका स्वागत है। जैसे कि हमने पिछले पार्ट में विभिन्न प्रकार की लाइब्रेरियों के बारे में जाना कि ग्रंथालय जो है विभिन्न प्रकार के होते हैं, जैसे शैक्षिक ग्रंथालय, सार्वजनिक ग्रंथालय, विशिष्ट ग्रंथालय और राष्ट्रीय ग्रंथालय। हमने पिछले पार्ट में दो तरीके की लाइब्रेरी को हमने डिस्कस किया था, जैसे कि सार्वजनिक ग्रंथालय और शैक्षिक ग्रंथालय, जिसमें हमने जाना था कि सार्वजनिक ग्रंथालय जो हैं वो ग्रंथालय होते हैं जो कि पब्लिक के लिए जो है किसी एक लॉ या फिर किसी एक एक्ट के अंदर पास किए जाते हैं और बनाए जाते हैं, जिसमें कि पब्लिक फंड जो है उसको इन्वॉल्व किया जाता है पब्लिक को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए। इसके बाद हमने शैक्षिक ग्रंथालय के बारे में जाना था कि विभिन्न प्रकार के शैक्षिक संस्थान होते हैं, जैसे कि विश्वविद्यालय, महाविद्यालय और विश्वविद्यालय, उसमें अलग-अलग तरीके के ग्रंथालय होते हैं। विद्यालय के साथ जुड़े जो ग्रंथालय होते हैं उसे हम विद्यालय ग्रंथालय कहते हैं। इसके अलावा जो महाविद्यालय के साथ जो ग्रंथालय जुड़े होते हैं उसको हम महाविद्यालय ग्रंथालय कहते हैं और विश्वविद्यालय ग्रंथालय जो है वो विश्वविद्यालय के छात्रों को और शोधकर्ताओं को अपनी सेवाएं प्रदान करते हैं। शिक्षार्थियों, आज हम इस लेसन के जो दूसरा भाग है उसमें चर्चा करेंगे विशिष्ट ग्रंथालय और राष्ट्रीय ग्रंथालयों के बारे में। एक्चुअली विशिष्ट ग्रंथालय होते क्या हैं? विशिष्ट ग्रंथालय जो है स्पेशलाइज्ड लाइब्रेरीज होती हैं जो कि अपने आप में किसी एक रिसर्च इंस्टीट्यूशन के साथ जुड़ी होती हैं। अब आप देखेंगे कि जो रिसर्च इंस्टीट्यूशंस होते हैं, जैसे कि जहाँ पे कि साइंटिफिक रिसर्च हो रहा है या फिर कोई आप देखेंगे स्पेशलाइज्ड एजुकेशन हो रही है, जैसे कि आप आईआईटी की लाइब्रेरी को देखेंगे, आप लॉ यूनिवर्सिटीज़ की लाइब्रेरीज को देखेंगे, या फिर आप देखेंगे कहीं कोई मेडिकल यूनिवर्सिटी या मेडिकल कॉलेज की लाइब्रेरी है, उसको हम विशिष्ट ग्रंथालय, उस लाइब्रेरी को हम स्पेशल लाइब्रेरी में काउंट करेंगे, क्योंकि विशिष्ट ग्रंथालय जो है बेसिकली इनका जो रोल है वो specialised type of information provide करने का है, एक खास तरीके की इंफॉर्मेशन जो कि एक खास तरीके के प्रोफेशन या व्यवसाय के लोगों को जिसकी ज़रूरत होती है। तो हम देखेंगे कि विशिष्ट ग्रंथालय जो है वो 20वीं सदी के आसपास जो है वो अस्तित्व में आए थे और विशिष्ट ग्रंथालय जो है विशेष प्रकार के जो पाठक वर्ग हैं उनको विशेष विषय पर, एक स्पेशल सब्जेक्ट पर जो है सेवाएं प्रदान करते हैं। और ये जो ग्रंथालय हैं इनकी स्थापना संगठनों की सूचनाओं की एक्चुअली में आवश्यकताओं को पूर्ति करता है या एक पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन जो है उसकी इंफॉर्मेशन नीड को विशिष्ट पुस्तकालय पूर्ण करते हैं। अगर आप देखें आमतौर पर जो ये स्पेशल लाइब्रेरी होती हैं ये इंस्टीट्यूशनल रिसर्च और डेवलपमेंट जो एक्टिविटीज़ होती हैं, जिसको कि हम अनुसंधान और विकास गतिविधियों के नाम से भी जान सकते हैं, उसके लिए समर्पित होते हैं। और ये नॉर्मल जो किताबें हैं इसके अलावा जो है इसमें और बहुत सारी तरीके के प्रलेख होते हैं, जैसे कि स्पेशलाइज्ड हैंडबुक यहाँ आपको मिलेगी, आपको यहाँ पे तकनीकी प्रतिवेदन मिलेंगे, आपको यहाँ कला की वस्तु स्थिति का प्रतिवेदन, इसके अलावा संदर्भ ग्रंथ सूचियाँ आपको मिलेंगी, आपको यहाँ नवीन सूचना सेवाएं बुलेटिन मिलेगी, आपको यहाँ पे पत्रिकाएं भी मिलेंगी। इसके अलावा जो है आपको यहाँ बहुत ही अलग तरीके की स्पेशलाइज्ड इंफॉर्मेशन रखने वाली किताबें जैसे कि निर्देशिका, प्रलेख सूचियाँ और अधिग्रहण सूची जो है इस तरीके की जो लिटरेचर से रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो आपको मिलेगी। अगर हम डेफिनेशन की बात करें कि विशेष ग्रंथालय होते क्या है, तो हम जानेंगे कि हेरोल्ड ने अपनी पुस्तक लाइब्रेरी साइंस ग्लॉसरी टर्म जो है उसमें स्पेशल लाइब्रेरी को परिभाषित किया है। इसमें उन्होंने लिखा है कि एक जो विशेष ग्रंथालय है वो एक्चुअली विद्युत संगठनों या शोध संस्थानों या औद्योगिक तथा वाणिज्य प्रस्थानों तथा सरकारी विभागों और यहाँ तक कि शैक्षिक संस्थानों द्वारा भी किसी सीमित क्षेत्र में प्रमाणित पुस्तकें तथा अन्य मुद्रित चित्रांकन तथा अभिलेखों सामग्रियों के संग्रह स्थल को कहते हैं। देखिए सिंपल सी बात है, जितने भी स्पेशल लाइब्रेरीज होती हैं, जितने भी विशिष्ट पुस्तकालय होते हैं, वो स्पेशलाइज ऑर्गेनाइजेशन के साथ, जैसे कि स्पेशलाइज ऑर्गेनाइजेशन के लिए हम कह सकते हैं कि कोई बिजनेस एस्टेब्लिशमेंट है या फिर कोई गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है, या फिर आप कह सकते हैं कोई ऐसा शिक्षक संस्थान है जहाँ पे कि बहुत ही स्पेशलाइज्ड टाइप की जो है पढ़ाई होती है, तो उन सबके साथ जितने भी पुस्तकालय होते हैं उन सबको हम स्पेशलाइज्ड लाइब्रेरी या फिर विशिष्ट पुस्तकालय के नाम से जानते हैं। अब देखेंगे कि एक्चुअली में जो हमारे जो स्पेशलाइज या विशिष्ट ग्रंथालय हैं ये बेसिकली बनाए क्यों जाते हैं। ये बेसिकली हमेशा अपने एक, एक पैतृक संस्थान जिसको कि हम जो इंस्टीट्यूशनल जो पेरेंटल ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं उनके साथ जो है उनके एक पार्ट होते हैं। जैसे कि आप देखेंगे, आप एग्जाम्पल के लिए सुप्रीम कोर्ट की जो जजेस लाइब्रेरी है वो एक स्पेशल लाइब्रेरी है और वो अपने पैतृक संस्थान जैसे कि सुप्रीम कोर्ट के साथ जुड़ी हुई है। और यह जो ग्रंथालय होते हैं पूरी तरीके से उनके कार्यक्रमों एवं गतिविधियों में सहयोग देते हैं। जैसे कि कोई भी अगर पेरेंटल ऑर्गेनाइजेशन है या फिर पैतृक संस्थान है, उसके जितने भी कार्य हैं, चाहे वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट से रिलेटेड है, चाहे वो शिक्षा से रिलेटेड है, इन सबको सपोर्ट करने के लिए विशेष ग्रंथालय को बनाया जाता है। अब आप देखेंगे कि विशेष ग्रंथालय जो है ये ये भिन्न भिन्न तरीके के प्रकार के कार्य करते हैं। जैसे कि ये पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे जितना भी इंफॉर्मेशन जो कि उस उनके पेरेंटल ऑर्गेनाइजेशन को चाहिए होता है उसको ये अपने पास जो है प्रोक्योर करते हैं और उसकी एक सूची तैयार करते हैं ताकि एकदम पिन पॉइंटेड और बहुत ही जल्दी के साथ बिना वक्त को खोए उनके जुड़े हुए पेरेंटल ऑर्गेनाइजेशंस में जो भी रिसर्चर्स हैं या जो भी उसके अंदर प्रोफेशनल्स हैं उनको वो इन्फॉर्मेशन बहुत ही तेज़ी से प्रोवाइड करें। देखिए ये जो स्पेशल लाइब्रेरीज़ है ये शैक्षिक ग्रंथालयों से या फिर हम कह सकते हैं कि सार्वजनिक ग्रंथालयों से जो है बहुत ही तरीके से भिन्न होते हैं, क्योंकि इसमें इसके जो उपभोक्ता होते हैं वो बहुत ही अलग अनोखे तरीके के प्रोफेशनल जो यूज़र्स होते हैं वो इस लाइब्रेरी को यूज़ करते हैं और उनको जो नीड होती है, उनकी जो ज़रूरतें होती हैं वो बहुत अलग प्रकार की होती हैं। उनको बहुत एडवांस लेवल की जो इन्फॉर्मेशन है उसकी उनको रिक्वायरमेंट होती है। तो हम ये कह सकते हैं कि विशिष्ट ग्रंथालय जो है ये अपनी सेवाएँ जो है वो एक स्पेशलाइज्ड टाइप ऑफ यूज़र्स को प्रोवाइड करती है, के लिए प्रदान करती है। अब आप देखेंगे कि जो विशिष्ट ग्रंथालय होते हैं ये बहुत अलग-अलग तरीके की रिपोर्ट्स, जैसे state of the art reports इनके पास आपको मिलेंगी, आप इस लाइब्रेरी में ढूंढ सकते हैं। इसमें आप एनालिटिकल क्रिटिकल मटेरियल ढूंढ सकते हैं, मोनोग्राफ ढूंढ सकते हैं, या फिर किसी एक क्षेत्र में पहले समय में जो भी अनुसंधान हुए हैं, जितने भी रिसर्च हुए हैं, आप उसमें रिसर्च रिपोर्ट जो है देख सकते हैं और उसको इकट्ठा करके उसको एक ऑर्गेनाइज्ड वे में इस लाइब्रेरी में रखा जाता है ताकि उसके जो एंड यूज़र्स हैं जिनको कि इस जानकारी की ज़रूरत है उसको वो यूज़ कर सकें। इसके अलावा आप देखेंगे कि ये और भी कई तरीके की सेवाएँ देती हैं, जैसे कि इंडेक्सेस जो है इसमें बनाए जाते हैं जिसको अनुक्रमणिकाएँ बोल, बोला जाता है, और इस इंडेक्स के बेसिस पे जितना भी इंफॉर्मेशन अलग-अलग जर्नल में, अलग-अलग किताबों के अंदर जो होता है उसको जो है एक सब्जेक्ट बेस पे उदाहरण की तरह से इसको अरेंज किया जाता है और उसको अरेंज करने के साथ उसको जो है दोबारा से उसको रीपैकेजिंग करके प्रोवाइड किया जाता है ताकि पिन पॉइंटेड इंफॉर्मेशन जो है वो यूजर्स को मिल जाए। इसके अलावा जो विशिष्ट ग्रंथालय हैं उसमें इनकी बहुत सारी और दूसरी तरीके की सेवाएँ हैं जिसको हम इंडेक्सिंग और एब्स्ट्रैक्टिंग सर्विसेज भी कहते हैं। इंडेक्सिंग तो मैंने आपको भी बताया था कि जितनी भी इंफॉर्मेशन जो अलग-अलग जगह पर अलग-अलग जर्नल में जो शोध पत्र जो प्रकाशित होते हैं उनको अलग-अलग सब्जेक्ट्स में होते हैं, तो उनके लिए जो है इंडेक्स बनाए जाते हैं ताकि अलग-अलग पत्रिकाओं में जो शोध पत्र पब्लिश हुए हैं, जो अलग-अलग सब्जेक्ट्स पर है, उनको एक जगह पर हम संकलित करके अपने एंड यूजर्स को प्रोवाइड कर सकें। इसके अलावा एब्स्ट्रैक्टिंग सर्विसेज जो है वो भी जो विशिष्ट पुस्तकालय हैं की बहुत ही अनोखी सर्विसेज है, अनोखी सेवाएँ हैं। इसके अंदर कोई भी स्पेशलाइज्ड बुक किसी एक टॉपिक पर या फिर कोई एक जर्नल के अंदर कोई आर्टिकल स्पेशलाइज्ड टॉपिक पर है, उसका एक छोटा सा पैराग्राफ बनाकर, उसका एक छोटा सी जीस्ट बनाकर, उसका एक एब्स्ट्रैक्ट बनाकर लाइब्रेरीज के द्वारा तैयार किया जाता है ताकि जो हमारे एंड यूजर्स होते हैं, जो कि हमारे प्रोफेशनल्स होते हैं, उनका टाइम जो है वो वेस्ट ना हो। इसके अलावा जो संदर्भ और रेफरेंस सर्विसेज और जो रेफरल सर्विसेज जो हैं वो विशिष्ट ग्रंथालयों का एक बहुत ही बड़ा उदाहरण है जो कि इनको करना पड़ता है, जो कि विशिष्ट ग्रंथालय में जो है सेवाओं के अंदर जो है उसका समायोजन किया जाता है। इसके अलावा आप देखेंगे कि कैस, करंट अवेयरनेस सर्विसेज जो है ये इसका ही एक, एक बहुत ही अनोखा उदाहरण है, क्योंकि जितना भी किसी भी एक पर्टिकुलर टॉपिक पर, किसी भी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे जो भी इंफॉर्मेशन, जो भी आर्टिकल या जो भी किताब जो भी पब्लिश हुई है उसको जो है अपने एंड यूजर्स को हमें प्रोवाइड करानी होती है। तो इसलिए विशिष्ट ग्रंथालय जो होते हैं उनके जो है रोल जो है वो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट और बहुत ज़्यादा क्रिटिकल होता है और उनको बहुत सारी अलग सुविधाएं जैसे कि अनुवाद सेवाएं, जिसको कि हम कह सकते हैं कि ट्रांसलेशन सर्विसेज जो हैं वो भी कई बार प्रोवाइड करनी पड़ती है। क्योंकि आप देखते हैं साइंस एंड डेवलपमेंट रिसर्च, अगर आप एक सब्जेक्ट देखें तो किसी एक पर्टिकुलर साइंस की ब्रांच में अगर कोई रिसर्च किसी इंस्टीट्यूशन में होती है तो पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में, पूरे संसार के किसी भी कंट्री में, किसी भी लैंग्वेज में अगर कोई रिसर्च हुई है तो उसको एक सरल भाषा में जो कि हमारे रिसर्चर्स जो होते हैं समझ सके, उसमें उसको कन्वर्ट कर दिया जाता है। देखिए, अभी हमने जाना कि विशिष्ट ग्रंथालय होते क्या हैं, बट अगर हम इसे देखें तो विशिष्ट विशिष्ट ग्रंथालय जो है वो भी बहुत भिन्न भिन्न प्रकार के होते हैं। अगर हम देखें सरकारी ग्रंथालय की अगर हम बात करें तो सरकारी ग्रंथालय के अंदर भी विशिष्ट ग्रंथालय होते हैं जो कि सरकारी संस्थानों के साथ जुड़े होते हैं। जैसे कि संसद की अगर हम बात करें, संसद का जो ग्रंथालय है, पार्लियामेंट ऑफ इंडिया लाइब्रेरी जो है, पार्लियामेंट लाइब्रेरी जो नई दिल्ली में है, वो एक विशिष्ट ग्रंथालय के प्रकार में आती है। और इसमें जो लाइब्रेरी है उसके अंदर जो कानून बनाने के लिए जो एमपीज़, जो मिनिस्टर ऑफ पार्लियामेंट्स होते हैं, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स होते हैं, उनको जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए वो प्रोवाइड करने के लिए जो है ये संसद ग्रंथालय काम करता है। इसके अलावा केंद्रीय सचिवालय की जो लाइब्रेरी है, केंद्रीय सचिवालय ग्रंथालय जो है वो भी सरकारी ग्रंथालय जो कि विशिष्ट ग्रंथालय के अंदर आती है, हम इसको मान सकते हैं। इसके अलावा समितियों और संस्थानों के ग्रंथालय होते हैं, जैसे कि अगर आप देखेंगे उत्तर प्रदेश ऐतिहासिक समिति लखनऊ जो है वो भी एक विशिष्ट ग्रंथालय के अंदर जो है उसको जा, जाना जाता है। इसके अलावा विश्व काव्य सोसाइटी, विश्व काव्य सोसाइटी कॉन्टिनेंटल इंटरनेशनल जो है इस चेन्नई, इसमें भी इसकी जो लाइब्रेरी है उसको भी हम एक स्पेशल लाइब्रेरी के रूप में जान सकते हैं। इसके अलावा देखिए अभी हमने जाना कि सरकारी ग्रंथालय और समितियों और संस्थाओं के जो ग्रंथालय हैं वो भी विशिष्ट ग्रंथालयों के कुछ प्रकार हैं। इसके अलावा आप देखेंगे कि जो औद्योगिक और वाणिज्य संगठन है, जैसे कि बिजनेस और कॉमर्स से रिलेटेड जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनकी लाइब्रेरीज को भी हम स्पेशल लाइब्रेरीज के रूप में हम जानते हैं। जैसे कि अगर आप देखें लार्सन एंड टुब्रो ग्रंथालय है जो मुंबई का, वो जो है औद्योगिक और वाणिज्यिक संगठन की जो लाइब्रेरी है उसको हम विशेष ग्रंथालय के रूप में जानते हैं। इसके अलावा भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ग्रंथालय भी एक विशिष्ट प्रकार की लाइब्रेरी है। जो चौथे प्रकार की जो विशिष्ट ग्रंथालय का प्रकार है वो है अनुसंधान संगठन, इसका मतलब जो है रिसर्च इंस्टीट्यूशंस। तो रिसर्च इंस्टीट्यूशंस की अगर आप बात करें तो भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद जो है, Indian Council of Medical Research New Delhi, और इसके अलावा भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद जो है आई सी ए आर नई दिल्ली, ये जो है अनुसंधान संगठन की लाइब्रेरीज हैं जो कि विशिष्ट ग्रंथालय के प्रकार में इसको हम काउंट कर सकते हैं।
इसके अलावा जैसे कि हमने जाना था कि विशिष्ट ग्रंथालय जो है कुछ शैक्षिक संस्थानों की लाइब्रेरीज जो होती हैं उनको भी हम विशिष्ट ग्रंथालय में हम जो है काउंट कर सकते हैं, उसके एक प्रकार के रूप में हम मान सकते हैं। तो इसमें अगर आप देखेंगे भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान जो कि आईआईटी जिसे हम कह सकते हैं, नई दिल्ली है, चाहे चेन्नई है, मुंबई है, कानपुर है, ये इन सब की जो आईआईटीज़ की जो लाइब्रेरीज है ये है तो शैक्षिक संगठन, बट ये विशिष्ट ग्रंथालय के अंदर जो है इनको काउंट करते हैं। इसके अलावा अगर आप शैक्षिक संस्थान में की अगर बात करें तो school of planning and architecture की जो लाइब्रेरी है या लाल बहादुर शास्त्री प्रबंधन इंस्टीट्यूट की लाइब्रेरी है, ये भी विशिष्ट ग्रंथालय के अंदर जो है इसको हम जान सकते हैं। इसके अलावा अगर आप देखें तो जो अलग तरीके का जो प्रकार है वो सार्वजनिक ग्रंथालय है। ये देखिए सार्वजनिक ग्रंथालय के अंदर भी जो विशिष्ट ग्रंथालय जो है वो जो है बनाए गए हैं और उसमें उसको आंका जाता है, जैसे कि New York public library, New York science division जो है वो एक्चुअली में साइंस डिवीजन जो न्यूयॉर्क पब्लिक लाइब्रेरी का है वो एक विशिष्ट प्रकार का ग्रंथालय है जो कि साइंस से रिलेटेड, विज्ञान से रिलेटेड जो सर्विसेज है वो प्रोवाइड करता है। इसी प्रकार से अगर आप दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी में देखें तो दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी के अंदर भी बहुत सारे जो हैं विशिष्ट विभाग हैं जो कि अलग-अलग तरीके की सर्विसेज जो हैं उसको प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो कुछ और लाइब्रेरीज भी हैं, जैसे कि आईआईपीएम ग्रंथालय लाइब्रेरी है, जैसे कि राष्ट्रीय प्रतिरक्षण संस्थान जैसे इम्यूनोलॉजी सर्विसेज की जो लाइब्रेरी है, ये भी विशिष्ट ग्रंथालय के रूप में आते हैं। तो अगर आप देखेंगे विशिष्ट ग्रंथालय जो है ये अधिकतर जो है देशों में जो राष्ट्रीय ग्रंथालय हैं या फिर राष्ट्रीय संशोधनों का रखरखाव करते हैं और जितने भी research and development related institutions हैं, चाहे वो डिफेंस से रिलेटेड हो, चाहे वो किसी मेडिकल सर्विसेज से रिलेटेड हो, तो उन जितना भी किसी भी देश के जो बहुत महत्वपूर्ण और इंस्टीट्यूशंस होते हैं उन सब की जो लाइब्रेरीज जो है उसको हम विशिष्ट ग्रंथालय या फिर स्पेशल लाइब्रेरी के रूप में हम इसको जान सकते हैं। और देखिए इसमें राष्ट्रीय ग्रंथालय या ये अब इसमें आप देखेंगे विशिष्ट ग्रंथालय जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट माना जाता है क्योंकि इनकी जो सर्विसेज हैं वो उन लोगों को सर्विस प्रोवाइड करने के लिए इसको यूज़ किया जाता है जिनको के ऊपर बहुत ही बड़ा प्रभार है, जैसे कि डिफेंस सर्विसेज के लोग हैं या फिर आप मान मान लीजिए मेडिकल, जैसे कोरोना टाइम जब जो आया है उस समय में जो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जा रही थी, जबकि इसके लिए जो है वैक्सीन्स को बनाना था, तो उन उस सब तरीके का जो लिटरेचर है वो सब लिटरेचर जो है विशिष्ट ग्रंथालयों द्वारा ही अपने एंड यूजर्स को या फिर अपने प्रोफेशनल्स को प्रोवाइड किया गया। तो ये तो हमने चर्चा की विशिष्ट पुस्तकालयों के बारे में। जो हमारे चौथे प्रकार के जो पुस्तकालय होते हैं वो राष्ट्रीय ग्रंथालय होते हैं और राष्ट्रीय ग्रंथालय जिनको कि हम नेशनल लाइब्रेरी के नाम से भी जाना जाता है और लगभग प्रत्येक राष्ट्र में, प्रत्येक नेशन में जो है एक जो राष्ट्रीय ग्रंथालय जो है उसको स्थापित किया जाता है।
बट आप क्वेश्चन ये उठता है कि इतनी सारी पब्लिक लाइब्रेरीज भी है हमारे पास, इंस्टीट्यूशनल लाइब्रेरी भी है, शैक्षिक लाइब्रेरी भी है हमारे पास, स्पेशल लाइब्रेरी भी, फिर राष्ट्रीय ग्रंथालय क्यों, इसको बनाने की इसकी जो ज़रूरत है हमें किस लिए होती है? तो देखिए, सबसे पहले ये जानने के लिए हम जानते हैं कि राष्ट्रीय ग्रंथालय होते क्या हैं। देखिए, राष्ट्रीय ग्रंथालय जो है किसी भी देश की जो सरकार है उस देश के सरकारी कोष से, मतलब जो गवर्नमेंट फंड से जो है वो बनाती है। और उस देश के एक्चुअली में जो इसको बनाने का जो मेन कारण, जो प्रमुख कारण होता है, इसलिए होता है कि उस देश की जो सूचनाएँ होती हैं उसको भंडार करने के लिए, उन सबको कलेक्ट करने के लिए, स्टोर करने के लिए जो है इस लाइब्रेरी को बनाया जाता है। और राष्ट्रीय ग्रंथालय जो है एक्चुअली में ये बुक इशू रिटर्न बहुत लिमिटेड मात्रा में, मतलब बहुत सीमित संख्या में ही पुस्तकों को ये देती है, वो भी किसी शर्तों व नियमों के अंतर्गत देती है। वैसे नॉर्मली जो है राष्ट्रीय ग्रंथालय जो होता है वो इशू रिटर्न जो है वो वहाँ पर किताबों का नहीं होता, परंतु इसके बावजूद भी इनका जो रोल है, इनका जो, इनकी जो भूमिका है वो बहुत बड़ी होती है, क्योंकि ये जितना भी दुर्लभ या फिर मूल्यवान या फिर महत्वपूर्ण कृतियाँ होती हैं, जो अभिलेख होती हैं, जो कि नागरिकों को जो, जो नागरिकों की इंफॉर्मेशन या किसी भी नागरिकों, किसी भी देश से रिलेटेड जो इंफॉर्मेशन होती है उसको संजो कर रखने के लिए, फ्यूचर के लिए, उस लिए इस लाइब्रेरी का इस्तेमाल किया जाता है। देखिए, अगर हम राष्ट्रीय ग्रंथालय की डेफिनेशन या परिभाषा की बात करें तो एक्चुअली ये एक इस प्रकार की लाइब्रेरी होती है जिसमें सरकारी कोष से स्थापित किया जाता है और इसका जो प्रबंधन होता है वो बेसिकली एक कोई नेशनल बॉडी या फिर कोई एक नेशनल मिनिस्ट्री के अंडर इसको किया जाता है। और ये बेसिकली इसको नेशनल लाइब्रेरी को संपूर्ण राष्ट्र को, को सेवा प्रदान करने के लिए बनाया जाता है। और इसमें जो पुस्तकें जो है सिर्फ रेफरेंस के लिए किताबें होती हैं, जो किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट से रिलेटेड किताबें इसमें नहीं होती, इसमें किसी एक देश से रिलेटेड और सारी रेफरेंस बुक्स को जो है रखा जाता है। और आमतौर पर जो किसी एक कॉपीराइट, जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी या फिर कॉपीराइट एक्ट के अंदर जो है इसमें किताबों को, जितनी भी किताबें जो पब्लिश होती हैं ऑल ओवर इंडिया में, भारत के अंदर जितनी भी किताबें पब्लिश होती हैं उसमें एक लॉ के अंडर जो है कंपलसरी इसको एज ए रिपोजिटरी लाइब्रेरी बनाया जाता है। और जितनी भी किताबें कोई भी पब्लिशर किसी भी भारत के किसी भी कोने में अगर भारत से रिलेटेड हो या भारत से रिलेटेड नहीं भी हो, बट वो भारत के अंदर अगर पब्लिश कर रहा है तो कंपलसरी जो है उनको उसकी एक प्रति एक कॉपी जो है इस लाइब्रेरी में भेजना ज़रूरी होता है। तो आप देखिए इस लाइब्रेरी की जो कलेक्शन है वो कलेक्शन डेवलपमेंट, मतलब कि किताबों को या पुस्तकों को या फिर कोई भी मल्टीमीडिया मटेरियल जो भी भारत में पब्लिश हुआ है या भारत से रिलेटेड भारत के बाहर पब्लिश हुआ है उसको ये लाइब्रेरी कैसे लेती है। तो देखिए, एक तो कानून हुआ भारत के अंदर जो एसेंशियल डिपॉजिटरी लॉ है उसके अंदर जो है आपको उस किताब को पब्लिश जो भी इंडिया के अंदर पब्लिश हुई है उसको आपको सबमिट करना ही है। बट इसके अलावा जो दूसरा प्रकार है, जिस तरीके से अपनी जो ये लाइब्रेरी जो किताबों को खरीदती है वो है परचेजिंग। जितनी भी किताबें या जितनी भी सूचनाएँ किसी भी फॉर्म में, प्रिंट या नॉन प्रिंट फॉर्म में, अगर भारत से रिलेटेड है या किसी भी कंट्री से रिलेटेड है और वो उस कंट्री के बाहर वहीं पब्लिश होती है, तो उसका रिकॉर्ड, उसका एक्चुअली में कंपाइलेशन करने के लिए, उसको प्रोवाइड करने के लिए या उसको स्टोर करने के लिए जो है ये लाइब्रेरी जो राष्ट्रीय ग्रंथालय होते हैं ये उसको परचेज करते हैं। तो अच्छा, परिभाषा के बिहाव पे हम ये जानेंगे कि राष्ट्रीय ग्रंथालय के उद्देश्य क्या है, इसके कार्य क्या है। एक्चुअली राष्ट्रीय ग्रंथालय जो है इसका जो मुख्य उद्देश्य होता है अपने देश के सभी नागरिकों के द्वारा स्वदेश में या फिर विदेश में प्रकाशित या देश से संबंधित अगर किसी अन्य देश में भी कुछ भी प्रकाशित हुआ है या कभी मुद्रित हुआ है, मतलब कोई पब्लिश हुआ है या फिर नॉन पब्लिश मटेरियल है जो कि डिजिटल फॉर्मेट में है, उसको पहचान कर उसको प्रोक्योर करना है, उसको उसको जो है अरेंज करना है और उसको जो है स्टोर करना है ताकि उसको पुनः प्राप्ति की जा सके। जब भी कभी भी किसी भी समय में देश में देश में उस इंफॉर्मेशन या उस किसी पर्टिकुलर बुक की रिक्वायरमेंट हो तो उसकी एक कॉपी जो है वो हमें नेशनल लाइब्रेरी में मिल जाए। तो शिक्षार्थियों, ये आप आपको ये जान के बहुत आश्चर्य होगा कि जो हमारी राष्ट्रीय ग्रंथालय है वो जो है कलकत्ता में है और उसका जो कलेक्शन है वो कई मिलियंस बिलियंस में है और जितनी भी किताबें हमारे देश में पब्लिश होती है उसकी एक कॉपी जो है एक लॉ के अंडर, जिसको कंपलसरी डिपॉजिट एक्ट बोलते हैं, उसमें बुक्स की एक कॉपी जो है वहाँ भेजना कंपलसरी होता है। और इसके अलावा जितनी भी इंफॉर्मेशन इंडिया से रिलेटेड इंडिया के बाहर पब्लिश होती है उसको जो है वहाँ से प्रोक्योर या उसको परचेज करने के लिए हमारी जो नेशनल लाइब्रेरी है उसका बहुत बड़ा रोल है। तो देखिए, अगर हम राष्ट्रीय ग्रंथालय के उद्देश्य और कार्यों की चर्चा कर रहे हैं तो 1964 में एक मनीला में एक रीजनल सेमिनार जो है वो ऑर्गेनाइज कराया गया था, जिसमें कि राष्ट्रीय ग्रंथालयों के उद्देश्य और उसके कार्यों के बारे में बताया गया था। तो ये जो बेसिकली जो एक राष्ट्रीय ग्रंथालय है ये राष्ट्र के ग्रंथालयों का नेतृत्व प्रदान करता है। जितने भी ग्रंथालय जो पब्लिक लाइब्रेरी हो गई या फिर जो जितने भी प्रकार के जो ग्रंथालय होते हैं उनके नेतृत्व के लिए ये एक कार्य करता है। इसके अलावा देश में जारी किए गए सभी प्रकाशनों के लिए स्थायी संग्रह के रूप में सुनिश्चित सेवा प्रदान करता है। जैसे कि मैंने आपको भी बताया था कि जितने भी पब्लिकेशन जो है हमारे देश में होते हैं उन सबको एक जगह जो है संग्रह करने का कार्य जो है राष्ट्रीय ग्रंथालय करता है। इसके अलावा अनेक प्रकार की सामग्री का भी अधिग्रहण करता है जो कि देश के बाहर जो है प्रिंट होती है या फिर देश के बाहर जो है वो पब्लिश होती है। इसके अलावा जो राष्ट्रीय ग्रंथालय है वो संदर्भ जो कि रेफरेंस सर्विसेज जो है वो भी प्रोवाइड करता है। जैसे कि कोई पर्टिकुलर बुक या पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन जो है वो कहीं किसी एक इंस्टीट्यूशन को चाहिए, एक किसी रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन को चाहिए या किसी एक पर्टिकुलर रिसर्चर को चाहिए और वो इंडिया में कहीं भी अवेलेबल नहीं हो पा रही है, तो नेशनल लाइब्रेरी से किसी भी एक ऑफिशियल प्रोसीजर के थ्रू उस, वहाँ से उस इंफॉर्मेशन को प्रोवाइड उसको प्राप्त कर सकता है। इसके अलावा जो नेशनल लाइब्रेरी या फिर राष्ट्रीय ग्रंथालय का जो बहुत ही प्रमुख उद्देश्य और जो कार्य होता है, ये सरकार को सेवा प्रदान करता है। सरकार को कभी भी किसी लॉ से रिलेटेड या किसी भी इंफॉर्मेशन के लिए कोई भी एक, किसी भी एक ऐसी सूचना की रिक्वायरमेंट है ज़रूरत है जो कि देश के बाहर या देश के अंदर बनी है तो पब्लिश हुई है तो उसके लिए भी इस ग्रंथालय को यूज़ किया जाता है। तो देखिए जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया कि राष्ट्रीय ग्रंथालय जो है वो एक राष्ट्र के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि वो हर तरीके की जो राष्ट्र से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है, किसी एक देश से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है, उसको प्रोक्योर करते हैं। तो हमारे भारत में अगर हम, जैसे कि मैंने आपको बताया भी था, भारत का जो राष्ट्रीय ग्रंथालय है, जिसको कि नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया कहा जाता है, वो जो है कैलकाटा में है। इसी तरीके से अगर हम अमेरिका की अगर हम बात करते हैं तो लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस जो है वो वहाँ का राष्ट्रीय ग्रंथालय कहलाता है। इसके अलावा ब्रिटिश लाइब्रेरी ब्रिटिश लाइब्रेरी जो है वो यूके का राष्ट्रीय ग्रंथालय कहलाता है। कनाडा में भी अपना एक राष्ट्रीय ग्रंथालय है। इन सभी की जो वेबसाइट है, आप जब भी अपना रीडिंग मटेरियल आप देखेंगे जो कि NIOS की वेबसाइट पर अवेलेबल है, वहाँ पे रीडिंग मटेरियल के अंदर उनकी वेबसाइट दी होगी। और शिक्षार्थियों, मेरा आपसे अनुरोध है कि आप इन राष्ट्रीय ग्रंथालयों की, जो कि भारत, यूएसए, यूके और कनाडा में है, कनाडा की जो राष्ट्रीय ग्रंथालय के बारे में जिसके बारे में अभी हमने चर्चा की है, आप उनकी वेबसाइट्स ओपन करें और आप देखें कि उसमें क्या-क्या मटेरियल और क्या-क्या सर्विसेज और क्या-क्या जो रिसोर्सेज जो हैं उनके पास अवेलेबल है। आप उनको अगर आप वेबसाइट ओपन करके इन सबको देखेंगे तो आपका जो ज्ञान है उसमें बहुत अच्छे से वृद्धि होगी। इसके अलावा आप देखेंगे कि पिछले कुछ समय से जो राष्ट्रीय ग्रंथालय हैं उनकी गतिविधियों में बहुत विस्तार हो गया है। पहले क्या था, एक सिंपल, जैसे कि हमने बताया, हमने अभी चर्चा की है कि राष्ट्रीय जो ग्रंथालय होते हैं वो अपने राष्ट्र में पब्लिश, अपने राष्ट्र में जो प्रकाशित जितनी भी मटेरियल है उसको, जितनी भी किताबें हैं, जितना भी रिसर्च मटेरियल है उसका एक कॉपी रखते हैं और अपने राष्ट्र से रिलेटेड अगर कुछ बाहर पब्लिश हुआ है उसकी कॉपी रखते हैं। परंतु पिछले कुछ दशकों से जो हमारे राष्ट्रीय ग्रंथालय होते हैं उनकी गतिविधियों में बहुत आगे तरीके का विस्तार हुआ है। अब इस विस्तार से क्या हुआ है कि बहुत सारी जो लाइब्रेरीज हैं, बहुत सारे जो राष्ट्रीय ग्रंथालय हैं, वो कुछ स्पेशल टाइप ऑफ मटेरियल, उनका जो कार्य क्षेत्र है वो उनको ने उसको, उसको बढ़ा दिया है। जैसे कि कुछ special type of national libraries है और वो अपनी सेवा, अपनी जो उनकी जो कार्य क्षेत्र है वो बहुत चेंज हो गए हैं। वो अलग-अलग विषयों पर जो है स्पेशलाइज जो सब्जेक्ट हैं, अलग-अलग विषयों पे वो कुछ अपना कलेक्शन रखने लगे हैं। वो अलग-अलग तरीके के समूहों को, अलग-अलग स्पेशल ग्रुप्स को जो है वो उन्होंने सर्विसेज देना शुरू किया है। इसके अलावा जो उनके पास जो सामग्री, जो भी उनके पास कलेक्शंस हैं, उसको भी वो भी स्पेशल जो उनके पास कलेक्शंस जो उनको उन्होंने डेवलप किया है। या फिर वो किसी भौगोलिक क्षेत्र अथवा किसी सांस्कृतिक समूह को सेवा प्रदान करने वाले जो कार्य हैं जो उन्होंने जो है शुरू की है। तो अगर हम देखेंगे कि कार्य पर आधारित अगर हम बात करें तो इशू रिटर्न की अगर हम बात करें तो जैसे कि हमने जाना था कि ब्रिटिश जो कि नेशनल लाइब्रेरी है, जो कि राष्ट्रीय ग्रंथालय है, वो इशू रिटर्न नहीं करते, बट ब्रिटिश लाइब्रेरी का जो लैंडिंग डिवीज़न है जो कि यूके में है, वो इशू रिटर्न भी करता है। उन्होंने इशू पब्लिक को, पब्लिक जो कि उनके मेंबर बनते हैं उनको उन्होंने बुक इशू रिटर्न करना भी शुरू कर दिया है। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि ब्रिटिश लाइब्रेरी का जो लैंडिंग डिवीज़न है वो टोटली ऑटोमेटेड है। अगर आपको कोई बुक चाहिए, आप अगर ब्रिटिश लाइब्रेरी के मेंबर हैं और आपको कोई बुक चाहिए तो आपको जो उनका ऑनलाइन पब्लिक एक्सेस कैटलॉग है उसमें एक रिक्वेस्ट आपको टाइप करना है, आपको बताना है कि ये बुक आपको चाहिए, और इवन वो जैसा ही वो रिक्वेस्ट आपके सिस्टम से वो लेता है तो वह टोटली जो है वो जो लाइब्रेरी है वो रोबोटिक लाइब्रेरी है और अंदर से रोबोट जो है वो रोबोट रोबोटिक मशीन्स जो है वो उन किताब को शेल्फ से लेते हैं और आपको एक प्रोसेस के थ्रू, एक पुली चेन के थ्रू जो है एक एक जो गतिमान जो प्लेट होती है उसके थ्रू वो किताब रख के आप तक पहुंच जाती है। तो देखिए किस तरीके से समय के साथ साथ जो स्पेशल लाइब्रेरीज हैं उनके जो रोल्स हैं वो ख़त्म होने जा रहे हैं, वो चेंज होने जा रहे हैं। इसके अलावा देखिए अगर आप देखेंगे कि विषय आधारित भी जो कुछ लाइब्रेरीज है, जो राष्ट्रीय ग्रंथालय है वो अपने रोल को जो है कुछ स्पेशल विषय या स्पेशल सब्जेक्ट के ऊपर भी जो है राष्ट्रीय ग्रंथालय जो है ओपन हो गए हैं। जैसे कि आप देखेंगे नेशनल मेडिकल लाइब्रेरी जो भारत की है, वैसे है तो वो राष्ट्रीय ग्रंथालय बट वो एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के ऊपर है। इसी तरीके से आप देखेंगे नेशनल एग्रीकल्चरल लाइब्रेरी यूएसए है, वो स्पेशल लाइब्रेरी, वो है एक राष्ट्रीय ग्रंथालय, नेशनल लाइब्रेरी, बट उनका जो रोल है वो एक, एक, एक तरीके से स्पेशल लाइब्रेरी की तरह भी आने लगा है। इसी तरीके से आप देखेंगे national library the blind UK जो है वो एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ यूजर्स, एक जैसे दृष्टिहीन जो हमारे स्टूडेंट हैं या फिर शिक्षक हैं उन लोगों के लिए उस तरीके से वो लोग उसकी सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। इसके अलावा नेशनल लाइब्रेरी ऑफ वेल्स है, national library of UK Serbia है, ये एक पर्टिकुलर एक क्षेत्र या फिर एक राज्य या फिर एक सांस्कृतिक समूह जो है उसको सर्विस प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे कार्यों की अगर साझेदारी की बात करें तो state and university of arts Denmark जो है ये एक यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी है, बट ये फिर भी जो है एक राष्ट्रीय ग्रंथालय के रूप में कार्य कर रही है। अब देखिए एक विशिष्ट ग्रंथालय जो है और एक राष्ट्रीय ग्रंथालय जो है ये किस तरीके से एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं। अब जैसे कि हमने आज जो दो तरीके के ग्रंथालयों के बारे में डिस्कस किया है, एक्चुअली विशिष्ट ग्रंथालय जो होते हैं वो उनका अधिग्रहण एक्चुअली में जो उनका जो अधिग्रहण है, जो कि किताबें प्रोक्योरमेंट का जो प्रोसेस है या फिर जो उनकी जो उपयोगिता है, उनके जो यूज़र्स हैं, वो बिल्कुल विशेष मतलब स्पेशल तरीके की इंफॉर्मेशन उनको चाहिए होती है। जबकि राष्ट्रीय ग्रंथालय में ऐसा कुछ नहीं है। राष्ट्रीय ग्रंथालय में सभी भाषाएं, आप मान लीजिए जैसे भारत है, अगर उसमें अलग अलग तरीके की भाषाएँ हैं तो सभी भाषाओं की और सभी सब्जेक्ट से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है, जो किताबें जो पब्लिश हुई हैं वो जो है उनको इस्तेमाल किया जाता है।
तो शिक्षार्थियों देखिए, हमने आज के चैप्टर से हमने क्या-क्या सीखा। आज के जो लेसन, जो लेसन टू हमने किया, इसमें हमने जाना कि अलग-अलग तरीके के ग्रंथालय कैसे होते हैं। हमने प्रत्येक प्रकार के ग्रंथालय जैसे कि शैक्षिक, स्पेशल लाइब्रेरी, विशिष्ट सार्वजनिक और राष्ट्रीय और राष्ट्रीय, इन सब की परिभाषाओं के बारे में जाना और हमने जाना कि इसमें किस-किस तरीके के यूज़र्स होते हैं और इसमें किस-किस तरीके के जो मटेरियल्स जो हैं, किस-किस तरीके के जो सर्विसेज जो हैं वो प्रोवाइड की जाती है। इसके अलावा देखिए, आप जब इस चैप्टर को, इस लेसन को पढ़ेंगे तो बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं वो आपके दिमाग में आएंगे, जैसे कि विश्वविद्यालय के कौन-कौन से प्रकार होते हैं, या फिर विश्वविद्यालय ग्रंथालय की उपयोग यूज़र्स जो हैं या उपयोक्ता कौन-कौन होते हैं, या फिर विशिष्ट ग्रंथालय द्वारा प्राप्त दी जाने वाली सेवाएं कौन-कौन सी होती है। देखिए, ये सारी चीज़ें जब जो क्वेश्चंस, जो क्यूरियोसिटी आपके अंदर आएगी, जब आप इस चैप्टर को आप पढ़ लेंगे, इस लेक्चर को आप सुन लेंगे, तो ये सारी क्यूरियोसिटीज़ का जो जवाब है वो आपको मिल जाएगा। तो शिक्षार्थियों, आज आपके समय के लिए धन्यवाद। मैं doctor Akash Singh, national law university Delhi से। अब हम मिलेंगे आपको नए पार्ट में एक नए लेक्चर के साथ। धन्यवाद।